सबी को मेरा नामस्कार, मेरा नाम दाविता है, वैसे दिपेट जी लेके मुलगु मंडल के जी दिवी में हिंदी सियार्टी के रूप में काम कर रहे हुए। आज की यह इंदी डिजिकल कक्षा में आप सबी को स्वागत हैं। चलो शुरू करते हैं आज का क्लास। बच्चों सब कुशल है ना। कल हम काउन सा पाठ पड़े थे। हाँ ठीक कहां। स्वाराज्य की नीव। यह किस तरह का पाठ है। हाँ यह वार्तालाप के रूप में दिया गया पाठ है। इस माठ में जो पाठ रहे उसके नाम बताओ। हाँ लक्ष्मी भाई, जूही, मुंदर, रगुनाद्राव, तात्या, आवी। सही कहां वच्चे आपने। कल तक पाठ के कुछ अनुच्चे पढ़ेते ना। अब अग्रे अनुच्चे पढ़ेंगे। पुस्थक को ध्यान से देखो और सुनो। पाठ में आये कटिन शिब्दों को रेकांकित करो। रगुनाद्राव, मैं जानता हूँ, वह कभी नहीं ले सकेगा। मैं अभी सेना को कुछ के लिए तैयार करता हूँ। केवल आपको सुचना देने के लिए आया था। रगुनाद्राव, यहां कह रहे हैं कि मैं जानता हूँ, वह कभी नहीं ले सकेगा। क्या नहीं ले सकेगा वालियर को नहीं ले सकेगा मैं अब सेना को कूच के लिए तैयार करता हूँ सेना को कूच के लिए कूच यानी प्रस्तान अंटे निश्क्रमन अंटे युद्धाने की विल्लडंको समू सैन्याननी तैयारू छेसता केवल आपको सूचना देने के लिए आया था केवल आपको किसको लक्ष्मी भाई को सूचना देने के लिए आया था कैस तरह सूचना किस तरह सूचना साइनिकों को कुछ के लिए तैयार होने की सूचना लक्ष्मी भाई को देने के लिए रगनादराव आये थे तब लक्ष्मी भाई कहती है की और जुही तुम भी जाओ साँसा बाहर देख कर लेकिन टहरो शायद सेनापती तात्या इधर ही आ रहे हैं तब लक्ष्मी भाई ने कहा कि जुही को जुही तुम्बी जाओ, मगर इतने ही शाय सेनापती आ रहे है ते, इसीलिए लक्ष्मी भाई ने फिर से कहा जुही से, ता जुही को टहरने के लिए कहा, अंटे जुही विल्लमने चेपागा, वस्ट लक्ष्मी भाई जुही नी विल्लमन चेपी च्पी नि, कानी इन्तलो तात्य गारू वस्तोंडण गमनेंची, मल्ली जुही नी आगमने चेपि नि, जुही बाहर देखकर जी हाँ ये तो सरदार तात्या ही है सरदार तात्या का प्रावेश जुही बाहर देखी और कही हाँ वो तो सरदार तात्या ही है अपड़ जूही वेंटने बैटिकी चूसी आउनू निजमें मीरा नदी निजमें सर्धार तात्या गारे कड़की वस्तु उन्नारू अपड़े सर्धार गारियों का प्रवेशमों जरी हिंदी तब फिर लक्ष्मी भाई ने कही कहिए सर्धार तात्या आज आप इधर कैसे बूल पड़े लक्ष्मी भाई कही कि सर्धार तात्या आज आप इधर कैसे आए इटवाई पूयला रावडन जरी गिन्दी तात्या भाई साहब मैं किसी के लिए सर्धार हो सकता हूँ पर आपके लिए तो सेवक ही हूँ दात्या लक्ष्मी भाई से कहते हैं कि मैं किसी के लिए भी सर्दार हो सकता हूँ मगर आपके लिए तो सेवक ही है निने वरी कहना सर्दार निका अच्छिकानी मेक मात्रा निने पुड़ू सेवक उड़ने लक्ष्मी भाई व्यंग से इतने बड़े सेनापती को इस प्रकार एक नारी के सामने जुकने लज्जा नहीं होती अम्मों इंतलोपु मल्ली लक्ष्मी भाई एमनन इतने बड़े सेनापती इंता गुप्प सेनापती एक नारी के सामने उका स्त्रीम उन्दू जुकने अंटे तला दिन्चु कोड़ुल रज्जा नहीं होती लज्जा अर्दमेटर सिग्डू पड़नाटे उका अम्मायम उन तला दिन्चु कोड़ं मीकु सिक्करी पीड़ं लेदा आने भ्यंग्यंगा अनड़ं जरीइंदी तब खैर चोड़ो इस बात को सरे उधले से इकड़ तो इविश्याननी उधले अंडी यह तुमारी विनम्रता है यह तो तुमारी विनम्रता है यह आपका सच्चा और लेकिन यह तोपों की आवास कैसी आ रही है काउंसा उत्सव मनाया जा रहा है शायद चाटकारों में जागीर बातना अभी कत्म नहीं हुआ यह तोपों की आवास कैसी आ रही है यह तोपों की आवास किस तरह आ रहा है कहां से आ रहा है और काउंसा उत्सव मनाया जा रहा कौंसा उत्सा उत्सा उत्साव यानी पंडगा त्योहार एम पंडगा जरुगुतुंदी शायद चाटकारों में जागीर पाटना अवी कत्म नहीं हुआ शायद उक वेल चाटकारंटे कुशाम दियांटे आनंद समयम लो जागीर जागीर का अर्थ राज्य की ओर से दान के रूप में देने वाली भूमी है अंटे राज्यम तर्फुना प्रजलकु इच्चेट्वंटी दान रूपम लो इच्चेट्वंटी भूमी ने जागीर अ यहां तक समझ गये बच्चों सबको समझ में आया की नहीं पार्ट के सम्मदित कुछ प्रश्न पूछे लक्ष्मी भाई तात्या से क्या कह रही है यहां किसके बीच में बाचित हो रहा है सरदर किसे कहते हैं हां तात्या को कुछ का अर्ध क्या है जागीर का अर्ध क्या है जागीर का अर्ध राज की तरफ से दान में देने वाला भूमी है तो बच्चों पार्ट समझ में आया कल फिर में रेंगे धन्यवाद